नमस्कार, मैं अंजलि मिश्रा और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आपको बता दें कि फिल्म Brahmastra को रिलीज हुए तीन दिन हो चुके हैं और फिल्म Brahmastra की कमाई सोशल मीडिया की अगर बात करें, आंकड़े की बात करें तो अभी जो है अच्छी कमाई देखने के लिए मिल रही है। Brahmastra की तीसरे दिन की कमाई तकरीबन इकतालीस दशमलव पचास करोड़, राउंड फिगर में अगर बात करें तो बयालीस करोड़ रुपए के जो है आंकड़ा देखने के लिए मिला, जिसमें हिंदी वर्जन में इकतालीस दशमलव पचास करोड़ का आंकड़ा है, तेलुगु में दो दशमलव तीस करोड़ का आंकड़ा है, तमिल में एक करोड़ का आंकड़ा बताया गया है। हिंदी के आंकड़े की बात करें तो कुल मिलाकर जो है ये आंकड़ा जो है बयालीस करोड़ के आसपास जो है बैठ रहा है। और ऐसे में आपको बता दें कि फिल्म जिस तरीके से चल रही है और जितनी बड़ी बजट की फिल्म है, उस फिल्म उस बजट को एटलीस्ट सरपास करने के लिए इस आंकड़े को, Brahmastra को मेंटेन करके चलना बहुत बड़ी बात है। और इसी बीच जिस तरीके से kangana ranaut का प्रहार देखने के लिए मिल रहा है, इसी बीच जिस तरीके से Boycott की बात निकल कर सामने आ रही है, ऐसे में ये देखना काफी दिलचस्प होगा कि फिल्म अपनी लागत जो इन्होंने लगाई हुई है उसको सरपास कर पाते हैं कि नहीं, जितने फिल्म में इन्होंने खर्च किया है कि उतना जो है वो निकाल पाते हैं या नहीं, क्योंकि काफी बड़ी बजट फिल्म है और फिल्म से ayan mukerji समेत जो स्टार्स हैं उन्हें काफी ज्यादा जो है उम्मीद नजर आ रही है। तो इसी बीच अब आपको बता दें कि kangana ranaut ने इसे लेकर तीखी प्रतिक्रिया दी है, फिल्म की कमाई को लेकर तीखी प्रतिक्रिया दी है। हाल ही फिलहाल में उन्होंने ये भी कहा था कि ayan mukerji को इंटेलिजेंट करने वाले लोगों को जो है जेल में डाल देना चाहिए, फिल्म काफी डिजास्टर है। और अब तो जो है Brahmastra के कलेक्शन को देखते हुए kangana ranaut ने फर्जी आंकड़े बताने का ही आरोप Karan Johar पर लगा दिया और ये भी कह डाला कि Karan Johar से वो इंटरव्यू लेना चाहेगी और आंकड़ों के बारे में पूछताछ भी करना चाहेंगी। उन्होंने कहा कि जहां एक तरफ जो है Brahmastra की टीम Box Office पर जो है कमाई का जश्न मना रही, तो kangana ranaut, Ranbir Kapoor और alia bhatt स्टारर फिल्म की कमाई के आंकड़े देख जो है वो सवाल भी खड़े कर रही हैं। नौ सितंबर को रिलीज हुई ayan mukerji की इस फिल्म ने दो दिनों के अंदर दुनिया भर में जो है एक सौ साठ करोड़ रुपए की आंकड़ा छू लिया है। हिंदी भाषा में छियालीस दशमलव पचास करोड़ कमाए हैं। और ऐसे में kangana ranaut की Box Office रिपोर्ट पर रिएक्ट करते हुए एक, एक क्रिटिक का ट्वीट अपनी Instagram स्टोरी पर शेयर किया, साथ ही ये लिखा कि फिल्म शुक्रवार को रिलीज हुई थी और रविवार को यह बड़ी हो गई। यही नहीं, इसने तगड़ा मुनाफा भी कमा लिया है जो कि दो सौ पचास करोड़ है, जो कि फर्जी आंकड़े हैं। छह सौ पचास करोड़ फिल्म का बजट है जिसमें वीएफएक्स भी शामिल है। चूंकि जो है प्राइम फोकस फिल्म का को प्रोड्यूसर है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वीएफएक्स में कुछ खर्च नहीं हुआ। ये Karan Johar मैथमेटिशियन का मैथ हमको भी सीखना है। kangana ranaut ने एक अन्य पोस्ट में लिखा, मैं Karan Johar से इंटरव्यू लेना चाहती हूँ और मैं उनसे समझना चाहती हूँ कि आखिर वो Brahmastra का नेट कलेक्शन बताने के बजाय ग्रॉस कलेक्शन क्यों बता रहे हैं, इतना उतावलापन आखिर उनके अंदर क्यों है। इसके अलावा 60 करोड़ रुपए कमाने के बाद यह नेट कलेक्शन है जो उन्होंने जो, जो है उन्होंने बताया है। हालांकि मुझे इस आंकड़े पर विश्वास नहीं है, लेकिन मेकर्स के अनुसार भारत में इस फिल्म ने दो दिन में 60 करोड़ कमाए हैं। अगर हम इस आंकड़े पर विश्वास कर भी ले तो फिर 650 करोड़ की ये फिल्म पहले ही पहले ही हिट कैसे हो गई है, क्योंकि सिर्फ 60 करोड़ है और 650 करोड़ की फिल्म है, तो इस पूरे लाइन को सरपास करने में अभी जो है काफ़ी लंबा समय लगने वाला है। तो पहले से ही फिल्म को हिट करार क्यों दिया जा रहा है, ऐसा kangana ranaut का कहना है। उन्होंने उन्होंने कहा कि कि Karan Johar जी प्लीज इस पर प्रकाश डालिए और हमें बताइए, क्योंकि मुझे डर है कि फिल्म माफिया और हम जैसे लोगों के लिए अलग अलग नियम हैं, इसीलिए आप जैसे विशेष अधिकार पर प्राप्त लोगों के लिए अलग मैथ्स और हमारे जैसे वंचितों के लिए अलग मैथ्स है। प्लीज हमें समझाइए और इस पर प्रकाश डालिए। और इसे लेकर उन्होंने लंबा चौड़ा जो है पोस्ट लिखा। इससे पहले भी kangana ranaut ने अपने Instagram स्टोरी पर लिखा था कि जो लोग भी Brahmastra देखने के बाद ayan mukerji को जीनियस बता रहे हैं उन्हें जेल में डाल देना चाहिए। kangana ranaut और Karan Johar के बीच झगड़ा कई सालों से चल रहा है। हालांकि बीच में दोनों की सुलह की खबरें भी निकलकर सामने आई थी, लेकिन जिस तरह से कंगना मौका मिलते ही Karan Johar पर बरस पड़ती है, उससे लगता है कि झगड़ा कभी खत्म ही नहीं होने वाला है। तो ऐसे में Brahmastra फिल्म को लेकर ये आप कह सकते हैं कि बड़ी टिप्पणी है kangana ranaut की Brahmastra की कमाई को लेकर। उन्होंने कहा है कि काफ़ी फर्जी कमाई है। ऐसे मुझे लगता है कि 70% तक जो फिल्म की कमाई बताई जा रही है वो पूरी तरीके से फर्जी है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि kangana ranaut जो है लगातार निशाना साध रही है। अपनी बेबाकी के लिए जाने जाने वाली kangana ranaut का ये कहना है कि जो इंडस्ट्री में मशहूर एक्टर जो है उनका ये कहना है कि एक बार फिर से जो है मुश्किलों का सामना अब Karan Johar को करना पड़ सकता है, क्योंकि ये आंकड़े वो फर्जी बता रहे हैं। कंगना ने Karan Johar के Brahmastra कलेक्शन को लेकर प्रतिक्रिया देते हुए जानकारी दी। उन्होंने Karan Johar से Brahmastra की वर्ल्ड वाइड 75 करोड़ की कमाई करने वाली जानकारी को भी साझा की थी। जानकारी पर उन्होंने स्टोरीज अपने Instagram स्टोरी पर शेयर किया और वो भी लंबा चौड़ा पोस्ट। एरे मृदुला कैथर के Brahmastra के हेरफेर किए गए आंकड़ों के बारे में भी जो है ट्वीट साझा किया। उन्होंने लिखा, कुछ ट्रेंड जो है एनालिस्ट Brahmastra बीओ के आंकड़े सही नहीं बता रहे हैं क्योंकि वो पूरी तरह से हेराफेरी कर रहे हैं। जो लोग फर्जी Box Office आंकड़ों के साथ मजाक कर रहे हैं उन्हें ऐसा करने के लिए मोटी रकम दी जाती है। यहाँ तक कि आंकड़ों को लेकर इतना बड़ा हेरफेर है कि भारत का शायद अब तक का सबसे बड़ा हेरफेर कहा जा सकता है, जिसमें 60 से 70% से अधिक फर्जी आंकड़े हैं। अपनी Instagram स्टोरी पर इस पर प्रतिक्रिया देते हुए कंगना ने चुटकी लेते हुए लिखा, वाह, ये एक नया निम्न स्तर है। 70% जो है इस तरीके से ये फर्जी आंकड़े दिखाए गए हैं। उन्होंने कल फिर लिखा कि Box Office डॉट कॉम के मुताबिक Brahmastra के ओपनिंग डे पर देश भर में सैंतीस करोड़ रुपए की कमाई की और दो दिनों में घरेलू Box Office पर कुल छिहत्तर करोड़ की कमाई होने की जानकारी सामने आई।
Brahmastra की रिलीज के दिन कंगना ने फिर से जुड़े तमाम लोगों को जमकर निशाना साधा था। जो है फिल्म की कुछ खबर से जो है समीक्षाओं पर प्रतिक्रिया देते हुए उन्होंने कहा था कि इतना बड़ा जो है ऐसा तब होता है जब आप झूठ बेचने की आप कोशिश कर रहे होते हैं। Karan Johar हर शो में लोगों को alia bhatt और Ranbir Kapoor को बेस्ट जो है एक्टर और एक्ट्रेस जो है बताते हैं, वो एक जीनियस कहने के लिए उन्हें मजबूर करते हैं। यह झूठ पर विश्वास करो, 600 करोड़ के बजट में बनी फिल्म को लेकर निर्देशक को क्या कहे, जितना भी अपनी जिंदगी में कभी भी एक अच्छी फिल्म ही नहीं बनाई। भारत में फॉक्स स्टूडियो को इस फिल्म को फंड देने के लिए खुद को बेचना पड़ा। इन जोकरों की वजह से और कितने स्टूडियोज बंद हो जाएंगे। तो अब देख सकते हैं कि गंभीर आरोप जो है देखने के लिए मिल रहा है। कई काफ़ी उन्होंने सवाल उठाए हैं। साथ ही यही kangana ranaut ने यह भी कहा कि हर उस शख्स को जो ayan mukerji को जीनियस कहता है उसे जेल में डाल देना चाहिए। यही नहीं, कंगना ने स्वयं घोषित क्रिटिक के आर के की गिरफ्तारी के पीछे भी ayan mukerji का हाथ बताया। बता दें कि ayan मुख-, जो है मुखर्जी लंबे अरसे से फिल्म Brahmastra को लेकर बिजी बताए जा रहे थे। सितंबर को रिलीज हुई फिल्म को खराब रिव्यू भी मिल रहे थे। फिल्म में amitabh bachchan, मौनी रॉय, नागार्जुन समेत कई सारे और भी एक्टर्स देखने के लिए मिल रहे हैं। शाहरुख खान का भी इसमें कैमियो रोल है। तो ऐसे में काफ़ी बड़ी बजट फिल्म है, काफ़ी लंबे समय इसे लगा के बनाया गया है। 42 करोड़ का आंकड़ा जो है तीसरे दिन उन्होंने हॉलीडे पे कमाया है और ऐसे में इस आंकड़े को बहुत ही तरीके से मेंटेन करने की ज़रूरत है ताकि फिल्म जो है आगे बम्पर कमाई कर सके, लेकिन वो भी काफ़ी मुश्किल लग रहा है। एक तरफ kangana ranaut का प्रहार है तो दूसरी तरफ अभी भी Boycott bollywood करने की मांग उठ रही है। ऐसे में सभी की निगाहें इसी बात पर टिकी है, या यूं कहिए कि ये देखना दिलचस्प होगा कि फिल्म अपने लगाई हुई पूरी लागत को रिकवर कर पाती है या फिर नहीं। तो ऐसे में हमने आपको जो है ये पूरा मामला बड़े विस्तार से बताया है कि ये पूरा मामला क्या है, किस तरीके से Brahmastra फिल्म का कलेक्शन रहा है, कौन-कौन से जो है सेक्शन में, जैसे हिंदी में उन्होंने कितनी कमाई की, तेलुगु में उन्होंने कितनी कमाई की, तमिल में उन्होंने कितनी कमाई की। और अगर हिंदी की बात करें तो क-, तकरीबन 42 करोड़ का आंकड़ा जो है वो बैठ रहा है। तो ये Brahmastra फिल्म के तीसरे दिन की कलेक्शन थी। साथ ही साथ हमने आपको बताया कि kangana ranaut का ये कहा, कहना है कि Brahmastra फिल्म के जो कलेक्शन बताए जा रहे हैं, जो आंकड़े बताए जा रहे हैं, Karan Johar जिसे प्रमोट कर रहे हैं, वो 70% गलत है। 60 से 70% इसमें झोल है, हेराफेरी है। और यही नहीं, इन आंकड़ों को लेकर kangana ranaut ये भी कहती है कि वो Karan Johar के साथ एक इंटरव्यू उनका लेना चाहेंगी और उनसे ये पूछना चाहेंगी कि इस तरीके से बड़ा हेरफेर Box Office पर कलेक्शन को लेकर ये जो है बार-बार ग-, नेट बता रहे हैं, ग्रॉस नहीं बता रहे, इसके लेकर भी वो सवाल पूछना चाहेंगी कि आखिर इस तरीके से फर्जी, अ, जो है फर्जीवाड़ा ये बेचने की कोशिश क्यों कर रहे हैं, फर्जी आंकड़े आखिर वो क्यों बता रहे हैं, या फिर जो मैथ्स उनके हिसाब से है उस मैथ्स को समझाने की वो कोशिश करे। और ये सारी चीज़ें उन्होंने अपने Instagram स्टोरी पर लंबा चौड़ा लिख कर एक पोस्ट जो है शेयर किया है। तो ऐसे में हमने आपको ये जो पूरा मामला है वो बड़े विस्तार से बताया कि पूरा मुद्दा क्या है। और अब इस पूरे मामले पर आपकी भी जो राय हो हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर साझा करें।